दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं गुड़ खाईए कुछ लोग काकवी खाईए माने जिसको राब कहते हैं जितना जाड़े का समय है न नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक राब भरपूर खा सकते हैं दही में राब खाईए, दूद में राब खाईए, हलुआ राब का बनाईए, गुड़ का हलुआ बनाईए, गुड़ दही में खाईए, गुड़ दूद में खाईए, अब गुड़ को दूद और दही में खाने का नियम है, वो बागवट जी कहते हैं, वो कहते हैं जी दही म मिला के गुड़ खाया जाएं दही में मिला के गुड़ खाईएं दूद में गुड़ कभी मत मिलाईएं दूद में गुड़ कभी मत मिलाई दही में मिला के खाईएं तो दूद में कैसे खाएंगे जी दूद में ऐसे खाएंगे कि पहले गुड़ खा लीजे पीछे से आप में से कोई बिहार वाले है ना तो वहाँ पर एक बहुत बढ़िया वियंजन मिलता है उसका नाम है दही चूड़ा दही चूड़ा ही कहते हैं चूड़ा ये मिथिला में मैंने खाया और ऐसा अद्वुत है जो दुनिया में शायद कहीं न हो मिथिला मने एक एरिया है बिहार का करीब 8-10 जिले उसमें आते हैं उन जिलों में जब भी आप जाएं तो महमान को वही परोस्के लाते हैं तो मैं भी महमान जैसा ही रहता हूँ तो मुझे हर घर में दही चूड़ा मिलता है तो वो दही डाल के लाते हैं ऊपर से गुड़ डाल के लाते हैं दही के ऊपर गुड रहेगा तो मैंने कई बार कहा कि या लिया अलग प्लेट में गुड़ ले आओ तो वो गयते हैं नई-ने आपको फिर खाना नहीं आता दही चूड़ा तो पहले मुझे सच में नहीं मालूम था, अब जब ये मुझे पता चला बागभट चिकितसा का, तब मेरी अकल में आया कि वो सब बागभट के चेले हैं, दही में गुड मिला के पहले से ही चिवडा पे रखके लाते हैं, तो दही में गुड मिला के ही खाईए, अगर आप ये कहते हैं कि दूद खाली पी लीजे गुड आगे पीछे खाली जे वो ज्यादा बेतर है तो गुड खाईए मेरा कहने का मतलब यह अब गुड के कितने preparation है हमारे घर में गुड का तिल का preparation एक है तिल पट्टी कहते है गजक गजक तो भरपूर गजक खाईए क्यों खाईए जी तिल है और गुड है गुड में जो chemical है organic तिल में लगवक वही सब है जो गुड में तिल भी चारी है गुड भी चारी है और दोनों चारी चीजें खाएंगे तो पेट के अमलों को balance करती रहेंगी तो तिल गुड रोज खाईए माने तिल की पट्ट बनाईए गजक बनाईए नहीं तो तिल का लड़ू बनाईए गुड के साथ बनाईए फिर इसी तरह से मुंगफली है मुंगफली भी चारी है और गुड भी चारी है तो मुंगफली और गुड मिलाके वो पट्टी आती है वो खाईए बच्चों को खिलाईए और आपके पास जो भी प्रप्रेशन है गुड तिल के गुड मुंगफली के वो सब बनाईए और ये जो तीन चार महीने हैं नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक भरपेट खाईए भरपूर खाईए क्योंकि इस समय आपके शरीर को इनी की जरूरत है तो कफ जिंदगी से बहुत तिल खा रहे हैं गुड खा रहे हैं मुंगफली खा रहे हैं कफ बढ़ने की बिलकुल संभावना नहीं तो जिंदगी में कफ के रोग आने की संभावना नहीं अब जानते कफ का सबसे खराब रोग क्या है मोटापा मोटापा कम करना है तो भरपेट गुड खाईए भरपे वाला लडिएल वाला नहीं है वी अल्डियल ये मुटापा जो है ना वह वी अल्डियल और लडियल का चक्कर है है एच्डियल जैसे ही बढ़ेगा मुटापा अपने आप कम होगा पेट अंदर ही जाएगा आप मेंसे कोई भी मेरे कहने पर तीन महीने एक एक्स्परीएंट कर लीजे तिल चबाचबा के खाये खाने के बाद तीन महीने के बाद वजन नां 써एगे आठब दस किलो कम मिलेगा कम से कम इतना कम मिलेगा कि seven कि dice 1 क काने के बाद सौफ़ काते है नाउस की जगे तिल खाईए और काला खाया तो और जादा वजन कम मिलेगा काला तिल एक है सफेद काले के गुणवत्ता सफेद से भी जादा है लेकिन ये इनी चार महिनों में गर्मी में अगर आप में यही तिल खाया तो प्राब्लम आएगे बागवट जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है ये फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत जादा लिबरल हो तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करिए या खतम करिए फिर कुछ और चीज लिए-टर यूरिक एसीड जमा हो गया जी यूरिक एसीड क्या है अमली ही तो है तो यह यूरिक एसीड आपको कम करना है तो गाट के सब जो मनें जोडों के दर्द आपको कम करने हैं तो इनके लिए ये सब चिकित्सा बताई है तिल है गुड़ है और मैंने एक चीज बोली थी कि अगर आप जैन नहीं है तो शहद है शहद में बागवट जी कहते हैं छोटी मदुमक्खी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको स्कूँ थाग्पायर्ण वार्ण, शहद प स्कूँ तो शहद तो शहद बड़ाईप शर्ताई प्राइछ देसे Σburgh छोड़ासिता स्वाद जैसे सर्षर्ण